मॉर्निंग बच्चों, बेटा आज डेट है आपकी वन अक्टूबर 2020 और क्लास सिक्स की हिंदी की वर्कशीट आई है, वर्कशीट नंबर फोर। चलिए स्टार्ट करते हैं। कार्यपत्रक संख्या तीन में हमने जाना बचपन पाठ की लेखिका जो कृष्णा सोबती थी, वो अपने बचपन की बातें कर रही थी कि बचपन में वो कैसे कपड़े पहनती थी, छुट्टी वाले दिन वो क्या काम करती थी। अब उसके आगे का हमें पढ़ा, पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी आ चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। याद रहे उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। ठीक है बेटा, उस टाइम पे टेलीविज़न रेडियो नहीं थे। हमारे बचपन की कुल्फ़ी आइसक्रीम हो गई है, कचौड़ी समोसा पेटीज़ में बदल गया है, शहतूत और फालसे और खसखस के शरबत कोक कोक पेप्सी में। उन दिनों कोक नहीं, लैमनेट विम्टो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चों को वेगर्स और डेविको रेस्तरा की चॉकलेट और पेस्ट्री पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती। हम भाई बहन की ड्यूटी लगती शिमला मॉल से ब्राउन ब्रेड लाने की। हमारा घर मॉल से ज़्यादा दूर नहीं था। एक छोटी सी चढ़ाई और गिरजा मैदान पहुंच जाते। वहाँ से एक उतराई उतरते और मॉल पर कन्फेक्शनरी काउंटर पर तरह तरह के पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मन मन भावनी। हमें हफ्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। सबसे ज़्यादा मेरे पास ये चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक रहता। मैं चॉकलेट लेकर बड़े बड़े खड़े खड़े कभी ना खाती। घर लौट कर साइड बोर्ड पर रख कर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़ा ले ले खाती। चलिए आइए क्वेश्चन करते हैं। कृष्ण लेखिका कृष्णा सोबती अपने बचपन में कौन कौन सी चीज़ें मज़े लेकर खाती थी? बेटा आपको बताइए कि वो कौन कौन सी चीज़ें थी जो वो मज़े लेके खाती थी। आइसक्रीम और ये देखिए चॉकलेट, मैंने इसका आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है। कृष्णा सोबती अपने बचपन में कचौड़ी, समोसा, शहतूत के जूस और चॉकलेट, टॉफ़ी, कुल्फ़ी बड़े मज़े के साथ खाती थी। हाँ, हम भी ये सब खाते हैं, लेकिन इनके साथ साथ कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम यह सब भी हम खाते हैं। चलिए सेकंड चीज़, सेकंड क्वेश्चन, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। इस बात के लिए लेखिका क्या उदाहरण देती है? बेटा देखो, लेखिका ने क्या उदाहरण दिया है। उसने बोला है कि जो कचौड़ी समोसा है वो पेटीज़ में बदल गए हैं, ठीक है, और क्या है, शहतूत और फॉल से और खसखस के शरबत कोक कोक पेप्सी में बदल गए हैं। ये सब ठीक ठीक है बेटा। इसका आंसर देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। पहले ग्रामोफोन होते थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं होते थे, अब होते हैं। पहले शहतूत और खसखस के जूस होते थे, कोल्ड ड्रिंक नहीं होती थी। पहले की कुल्फ़ी आइसक्रीम में बदल गई, कचौरी और समोसा पेटीज़ में बदल गया। चलिए बेटा थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। हमारे देश में तरह तरह के भोजन प्रचलित हैं। अपने दोस्त या भाई बहन से बातचीत कर विभिन्न प्रकार के भोजन लिखिए। बेटा ये आपको खुद लिखना है। अब देखो भोजन कौन कौन से हैं जो खाना देखे जो आपको बहुत पसंद है, जैसे छोले भटूरे हो गया और राजमा, राजमा चावल हो गए, छोले चावल हो गए और और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ये आप खुद लिखिएगा, ठीक है? विभिन्न प्रकार के भोजन के नाम लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, पाठ में ऐसे शब्द छांटे जो आपने पहली बार पढ़े या सुने हैं। ऐसे बेटा इसमें देखो ध्यान से अगर आप देखोगे, ग्रामोफोन हो गया आपका और लेमनेट विमटो हो गया, वेगर्स, डेविको, ये सब जो क्या है पहली बार हमने नाम सुने हैं, तो मैंने इसका आंसर भी नीचे लिख रखा है। फिफ्थ, आप अपने बचपन की कोई मनमोहक घटना याद करके लिखिए। बेटा इसमें आपको खुद लिखना है, कोई भी आपके आपके साथ कोई घटना हुई हो जो, जो आपको याद हो बचपन में, वो आप लिख सकते हैं। लेकिन मैंने एक समझाने के लिए घटना लिख दी है, ठीक है। जब मैं छोटी थी तो मैं अपने नाना जी के घर जाती थी और वहाँ पड़ोस में एक आंटी रहती थी, वह मुझे बहुत प्यार करती थी और चॉकलेट, टॉफ़ी, आइसक्रीम बहुत कुछ लाकर देती थी। मुझे आज भी उनका प्यार बहुत याद आता है। आप अपने जीवन की कोई भी घटना लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.